Hello everyone, welcome to AnjishaStudies. RNP नियम प्री प्राइमरी शिक्षक भर्ती में NTT को 70% और आंगनवाड़ी वर्करों को जो 30% यहाँ पे कोटा होगा। प्रदेश के सरकारी स्कूलों में चलाई जा रही नर्सरी और केजी की कक्षाओं के लिए भर्ती किए जाने वाले शिक्षकों में NTT कोटे के 70% पदों में से 35% पदों पर बैच वाइज भर्ती होगी और 35% यहाँ पे सीधी भर्ती के अकॉर्डिंगली भरे जाएंगे। और नेक्स्ट यहाँ पे पॉइंट रहेगा, प्रदेश के प्री प्राइमरी स्कूलों में शिक्षक भर्ती के लिए नर्सरी टीचर ट्रेनिंग करने वालों का 70 और आंगनवाड़ी वर्करों का 30%। और यहाँ पे बताया जा रहा है कि 4000 स्कूलों में शिक्षक भर्ती के लिए आरएनपी नियम बनाने का काम जारी हो चुका है। और यहाँ पे बताया गया है कि शिक्षा सचिव राजीव शर्मा की अध्यक्षता में शुक्रवार को राज्य सचिवालय में शिक्षा और महिला एवं बाल विकास विभाग की बैठक हुई है। और नेक्स्ट यहाँ पे पॉइंट रहेगा, जैसा कि आपको बता दिया गया है कि कितने परसेंट फीसदी यहाँ पे NTT कोटे में किस हिसाब से भरे जाएंगे। और नेक्स्ट है यहाँ पे कि इसके अकॉर्डिंगली एनसीईटी के नियमों के तहत भर्ती की जाएगी और शिक्षा विभाग इस बात का जो प्रस्ताव है उसे मंत्रिमंडल में लेके जाएगा। देन मंत्रिमंडल में शिक्षक भर्ती के कोटे में बदलाव भी किया जा सकता है। और यहाँ पे बताया जा रहा है कि एन जो NTT या फिर आंगनवाड़ी वर्कर्स हैं वो काफ़ी समय से नियुक्ति की मांग कर रहे थे और प्रदर्शन भी काफ़ी सारे कर रहे थे। तो ऐसे में विभागीय अधिकारियों ने नर्सरी टीचर ट्रेनिंग करने वालों के साथ आंगनवाड़ी वर्करों को भी शामिल करने का फैसला किया है। विभागीय अधिकारियों की ओर से तैयार किए जा रहे प्रस्ताव में 10 विद्यार्थियों से अधिक संख्या वाले स्कूलों में शिक्षक भर्ती करने और शिक्षकों के लिए आयु सीमा 18 से 45 वर्ष तय करने की सिफारिश भी की जा रही है। बैठक में समा और यहाँ पे बताया जा रहा है कि जैसा कि बैठक में समग्र शिक्षा अभियान के राज्य परियोजना निदेशक डॉक्टर वीरेंद्र शर्मा, महिला एवं बाल विकास निदेशक राखिल काहलो सहित कई अन्य अधिकारी मौजूद रहे हैं। तो गाइज़ ये है अपडेट कि इसके अकॉर्डिंगली अब जो 10 विद्यार्थियों से अधिक संख्या वाले स्कूल हैं उसमें भी शिक्षक भर्ती की मांग की जा रही है और 18 से 45 वर्ष शिक्षकों की जो एज है उसको रखा जाएगा। और यहाँ पे जो रूल बताए गए हैं कि 70% में 35% बैच वाइज भर्ती होगी, 35% सीधी भर्ती होगी। तो मंत्रिमंडल इसमें बदलाव कर सकता है, ये मंत्रिमंडल में अभी प्रस्ताव पेश किया जाना है। तो ये अपडेट है, इसके रिगार्डिंगली जब जैसे ही कोई न्यू अपडेट आएगी तो आपको वीडियो के माध्यम से अपडेट कर दिया जाएगा। आप हमारे चैनल के साथ बने रहें गाइस। तो ये है आज की अपडेट। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please share, subscribe and like करना ना भूलिएगा everyone. Thank you so much.